nasa loan एप्लीकेशन से Loan Apply करने का प्रोसेस क्या है, इंटरेस्ट रेट कितना लगता है, रिपेमेंट करने का समय कितना मिलता है। अगर आपको लोन की आवश्यकता है तो आप नशा एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। इस वीडियोज़ में मैं आपको बताऊंगा लोन के लिए कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या प्रोसेस है, इंटरेस्ट रेट कितना लगता है। सबसे पहले टोटली रिव्यू करने के बाद लोन के लिए अप्लाई करने का प्रोसेस बताऊँगा। नशा एप्लीकेशन का रिव्यू की अगर मैं बात करूँ तो 4.4 रिव्यू देखने के लिए मिल जाता है और इसकी डाउनलोडिंग की मैं बात करूं तो एक लाख से भी ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड करके यहां से लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं। वीडियो को कंप्लीट वॉच करना और स्टेप बाय स्टेप देखना तो ही आपको समझ में आएगा। सबसे पहले इस ऐप का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहां पर क्लिक करोगे, उसके बाद प्ले स्टोर में आओगे, उसके बाद इंस्टॉल कर लेना है। जब तक ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है तब तक इस एप्लीकेशन के अबाउट फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। क्या ये रियल एप्लीकेशन है, रियल एप्लीकेशन है तो कितना तक का लोन प्रोवाइड कर रहा है, इंटरेस्ट रेट कितना लगता है, N B F C R B I द्वारा ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है या नहीं। टोटली रिव्यू करने के बाद लोन के लिए अप्लाई करने का प्रोसेस बताऊंगा। नशा एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई करते हो तो दस हज़ार से लेकर के पाँच लाख तक का आपका लोन अप्रूव होता है। इंटरेस्ट रेट की मैं बात करूं तो जीरो परसेंट से लेकर के उनतीस परसेंट तक पर एनम आपका इंटरेस्ट रेट लगता है। रिपेमेंट करने का समय इक्यानवे दिन से लेकर के एक हज़ार पंचानवे दिन तक का आपका रिपेमेंट करने का समय मिलता है। प्रोसेसिंग फी जीरो परसेंट से लेकर के वन पॉइंट फाइव परसेंट तक आपका प्लस जीएसटी आपको आठ सौ निन्यानवे रुपया तक आपका लग सकता है। उसके बाद गाइस इस एप्लीकेशन की अगर मैं बात करूं तो अगर इंडिया में रहते हो तो ही अप्लाई कर सकते हो लोन को। एज की लिमिट की मैं बात करूं तो इक्कीस साल से ज़्यादा होगे तो लोन मिल सकता है। और सोर्स ऑफ इनकम यानी कि अगर आप दस पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ आप अर्न कर पाते हो तो ही आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। nasa loan application direct partner है एनबीएफसी और आरबीआई द्वारा ऑथराइज एप्लीकेशन है, तो आप इस एप्लीकेशन पे हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट कर सकते हो बिना कोई प्रॉब्लम के, बिना कोई इशू के। गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेने से पहले उसका रिपेमेंट का मेथड समझना जरूरी होता है। यदि इस एप्लीकेशन के थ्रू लोन लेते हो तो आपको रिपेमेंट कितना करना पड़ेगा, कैसे कैसे प्रोसेस क्या है। तो अगर इस एप्लीकेशन के थ्रू अगर आपका दस हज़ार का लोन अप्लाई हो जाता है और आपको यहाँ पे हंड्रेड डेज यानी सौ दिन के लिए आपको रिपेमेंट करने का समय मिलता है। और इंटरेस्ट रेट की अगर मैं बात करूँ तो दस हज़ार का चौबीस परसेंट यानी कि आपको देखने के लिए मिल जाता है टोटल। और जीएसटी मिला करके अगर मैं बात करूँ टोटल रिपेमेंट का, तो अगर आप दस हज़ार का लोन लेते हो तो आपको इंटरेस्ट रेट के साथ आपको रिपेमेंट करना पड़ेगा दस हज़ार आठ सौ पाँच रुपया, यानी कि कम से कम इंटरेस्ट रेट में nasa loan एप्लीकेशन आपको लोन प्रोवाइड कर रहा है। इस ऐप का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद जैसे ही इंस्टॉल कर लेते हो उसके बाद ओपन कर लेना है। और गाइस जैसे ही इंस्टॉल करने के बाद ओपन करते हो तो गाइस यहाँ पे आपको प्राइवेसी पॉलिसी आएगा, तो कुछ समय तक आपको वेट कर लेना है। तो गाइस पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, अदरवाइज नीचे में स्क्रॉल करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके परमिशन में कैमरा का, स्टोरेज का और आपको मीडिया का, फोटोज का मांगता है, तो ये भी परमिशन को कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद यहाँ पे अब आप देख सकते हो मुझे दो लाख तक का instant personal loan का लिमिट मिल चुका है। रिपेमेंट करने का समय तीन दिन के लिए मिला है। अगर आप यहाँ पे लोन अमाउंट पचास हज़ार का लेते हो और रिपेमेंट करने का समय आपको तीन सौ पैंसठ दिन के लिए मिलता है। इंटरेस्ट रेट आपको पर डे का जीरो परसेंट, तो गाइस सर्विस भी आपको तीन परसेंट यानी कि पंद्रह सौ रुपया। तो यानी कि अगर आप पचास हज़ार का लोन लेते हो तीन सौ पैंसठ दिन में रिपेमेंट करने का समय सर्विस फी आपको रेट आपको तीन परसेंट यानी कि आपको टोटल रिपेमेंट करना पड़ेगा इक्यावन हज़ार पाँच सौ रुपये। इंटरेस्ट रेट आपको सोलह परसेंट से लेकर के अट्ठाईस परसेंट तक का आपका इंटरेस्ट रेट लगता है। अब आपको लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है, तो स्टार्ट लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके स्टार्ट अप्लाई पर क्लिक करोगे तो लॉगिन या रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। उसके लिए यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर फिल करना होगा। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेता हूँ। तो गाइस जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेते हो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइस आपके अपने मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आता है। तो गाइस उस ओटीपी को फिल कर लेना है। और गाइस जैसे ही आप उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लेते हो उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है और ओटीपी को फिल कर लेना है। कभी कभी ओटीपी आने में लेट भी लगता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ओटीपी आएगा उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइस अगेन से कुछ इस टाइप से डैशबोर्ड ओपन होगा। उसके बाद स्टार्ट अप्लाई वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही स्टार्ट अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइस आपको प्राइवेसी पॉलिसी देखने के लिए मिल जाता है। तो गाइस आपको करना क्या है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है कंटिन्यू का ऑप्शन। कंटिन्यू पर क्लिक करके परमिशन ऐप का, फाइनेंशियल एसएमएस का, कॉन्टैक्ट लिस्ट का परमिशन मांगा। तो कंटिन्यू पर क्लिक करके फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके लोकेशन के लिए फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है और अलाउ अलाउ जितने बार भी परमिशन मांगेगा अलाउ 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 जितने बार भी परमिशन माँगता है सारे परमिशन को अलाउ करने के बाद आपको कुछ समय तक वेट कर लेना है। और गाइस जैसे ही आप कुछ समय तक वेट करते हो तो गाइस यहाँ पे अब आपको देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट। तो गाइस जैसे ही कुछ समय तक वेट कर लेते हो तो गाइस आपको आधार कार्ड का और पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना पड़ता है। मैं अपना आधार कार्ड का और पैन कार्ड का फोटो अपलोड कर लिया। और गाइस जैसे ही आप अपना आधार कार्ड का और पैन कार्ड का फोटो अपलोड कर लेते हो तो गाइस नेक्स्ट स्टेप आता है आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करने का। तो गाइस पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको क्या क्या फिल करना है, तो गाइस यहाँ पे अब आपको देखने के लिए मिल जा रहा है पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको देख सकते हो सबसे टॉप में देख सकते हो एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो आपको एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे primary school, secondary school, high school, university degree, master, doctor eight का डिग्री देखने के लिए मिल जाता है या अन एजुकेटेड का डिग्री मिल जाता है, यानी कि पढ़े लिखे हो तो अगर आप यहाँ पे देख सकते हो क्या कौन से आपको क्लास तक पढ़े लिखे हो। अगर अनएजुकेटेड यानी कि अनपढ़ हो तो अनएजुकेटेड को सिलेक्ट करना है। अब आप अपने हिसाब से देख करके आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर वाले एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके और मेल हो तो मेल, फीमेल हो तो फीमेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जैसे ही जेंडर सेलेक्ट कर लेते हो मैरिटल स्टेटस है तो एरो वाले पे क्लिक करके मैरिड हो या अनमैरिड हो, सिंगल हो, डाइवोर्स हो, विडोज हो या विडोज हो, तो गाइज आप अपने हिसाब से देख करके आपको क्लिक कर लेना है। अगर आप मैरिड हो तो अगर आपके पास चिल्ड्रेन होंगे, कितने बच्चे हैं आपके, तो जीरो हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है, दस तक है, तो आप अपने हिसाब से देख करके आपको सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे पोस्टल कोड यानी कि पिन कोड आपको फिल करना पड़ेगा। और गाइस जैसे ही आप अपना पिन कोड फिल कर लेते हो उसके बाद रेसिडेंशियल टाइप में आपको एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके रेंटेड पे रहते हो, पीजी में रहते हो, ऑफिस प्रोवाइड किया है, खुद का है या मॉर्फेज है या अदर है, तो गाइस जो भी आपका है यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैं रेंटेड पे रहता हूँ तो रेंटेड सेलेक्ट करूँगा। एड्रेस आपको करना क्या है, एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो भी आप एड्रेस से बिलोंग करते हो तो गाइज यहाँ पे आपको एड्रेस फिल कर लेना है। और गाइज जैसे ही आप एड्रेस फिल कर लेते हो उसके बाद यहाँ पे अब आपको देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस टाइप से, वहाँ पे कौन से जगह में रहते हो। तो गाइज यहाँ पे आप जहाँ भी आप रहते हो तो गाइज यहाँ पे आपको क्या करना है, फिल कर लेना है। उसके बाद एड्रेस डिटेल में आपको पूरी तरीके से डिटेल में एड्रेस फिल करके एक ईमेल आईडी फिल कर लेना है और अच्छे तरीके से आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करके और उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। तो गाइज जैसे ही आप कुछ समय तक वेट करने के बाद आपको बैक आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको मी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है 24 आवर्स तक वेट करने के बाद। और गाइज जैसे ही मी वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो माई ऑर्डर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। गाइज यहाँ पे 24 आवर्स तक वेट करोगे लोडिंग लेगा। और गाइज यहाँ पे अगर आपका लोन अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पे सक्सेसफुली आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। फिनिश पे या सक्सेसफुल पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप अपना बैंक अकाउंट ऐड किए रहोगे तो बैंक अकाउंट में लोन अप्रूव होकर के ट्रांसफर हो जाएगा। इसके बाद कोई भी डाउट होगा कमेंट करो। अगर आपको इस एप्लीकेशन के थ्रू लोन अप्रूव भी नहीं होता है तो नीरा एप्लीकेशन से, क्रेडिट बे एप्लीकेशन से, नावी एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है, क्या क्या प्रोसेस है, इंटरेस्ट रेट कितना लगता है, इस पे प्रॉपर वीडियोज बना करके लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, एक एक करके वीडियोज देखो और आपको 100% लोन अप्रूव होकर के डायरेक्टली आपके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। इसके बाद कोई भी डाउट होगा, कोई भी प्रॉब्लम होगा कमेंट करो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं ऐसे ही नए और लोन एप्लीकेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।